सालों बाद प्रतिज्ञा शो लौट कर आया है और एक बार फिर से एक्ट्रेस Pooja Gor हर तरफ छा चुकी हैं। उनकी एक्टिंग ने लोगों का दिल जीत लिया है, जिसकी तारीफें ऑडियंस तमाम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी कर रही हैं। लेकिन पूजा को टीवी पर दोबारा देखकर फैंस के साथ साथ पूजा के एक्स बॉयफ्रेंड Raj Arora का प्यार भी लौट आया है। जी हाँ, पूजा के कमबैक पर वो उनके साथ डटकर खड़े दिखे और उनकी आंखों में एक बार फिर से पूजा के लिए भरपूर प्यार दिखा। अब बेशक पूजा और राज ऑफिशियली अपने रिलेशनशिप को बहुत पहले ही खत्म कर चुके हों, लेकिन राज पूजा के कमबैक पर कुछ ऐसे अंदाज में नजर आए जिसे दोनों के फैंस काफी पसंद कर रहे हैं। दरअसल राज ने पूजा को उनके शो Pratigya 2 के लिए बधाई दी है। राज ने इसके लिए सोशल मीडिया पर एक वीडियो भी शेयर किया, जिसमें उन्होंने पूजा के साथ साथ शो की पूरी टीम को शुभकामनाएं दी। वीडियो में राज ने बिल्कुल यूपी की भाषा इस्तेमाल करते हुए कहा, all the best Pooja Gor और बाकी टीम। सिर्फ यही नहीं बल्कि पूजा ने भी राज के इस वीडियो को रिपोस्ट किया और उन्हें thank you बोला है। वेल, दोनों का एक दूसरे के प्रति एक बार फिर से ये प्यार भरा अंदाज देखकर लोग काफी खुश हो रहे हैं और सवाल भी उठा रहे हैं कि क्या दोनों के बीच अब सब कुछ ठीक हो चुका है, क्या एक बार फिर से ये दोनों साथ हो गए हैं और जल्द ही दोनों का फिर से रोमांटिक अंदाज दिखेगा। क्योंकि देखा जाए तो ब्रेकअप के बाद टीवी कपल एक दूसरे पर कुछ बोलना तो दूर, देखना तक पसंद नहीं करते। इंडस्ट्री में कई ऐसे कपल हैं जो ब्रेकअप के बाद एक दूसरे पर कुछ भी बोलने से कतराते हैं, लेकिन पूजा और राज का अंदाज देखकर ऐसा लगता ही नहीं कि कुछ महीने पहले ही दोनों ने अपने ब्रेकअप को अनाउंस किया हो। आपको बता दें कि राज और पूजा ने पिछले साल दिसंबर में अपने 10 साल के रिलेशनशिप से अलग होने की खबर सभी को दी थी। इसके लिए पूजा ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट भी शेयर किया था। इस पोस्ट में उन्होंने लिखा, साल 2020 में बहुत सारे बदलाव हुए हैं, कुछ अच्छे और कुछ बुरे। पिछले कुछ महीनों में राज के साथ मेरे रिश्ते को लेकर कई अटकलें लगाई गई हैं। मुश्किल फैसलों में वक्त लगता है और मैं इसके लिए बात करने से पहले कुछ वक्त लेना चाहती थी। राज और मैंने अलग होने का फैसला किया है। पूजा के इस पोस्ट से सभी को काफी गहरा झटका लगा था। हालांकि पूजा ने अपने पोस्ट में ये भी जाहिर किया था कि भले ही लाइफ में दोनों के रास्ते अलग हो गए हैं, लेकिन वो एक दूसरे का हमेशा सम्मान करेंगे और दोस्त भी बने रहेंगे। और ये बात राज के इस पोस्ट से भी साफ जाहिर होती है। लेकिन दोनों के फैंस को तो इंतजार रहेगा कि दोनों का बॉन्ड पहले जैसा ही बने और एक बार फिर से दोनों एक हो जाएं। बात की जाए पूजा के शो Pratigya 2 की, तो शो के पहले एपिसोड को देखने के बाद ऑडियंस शो से काफी इंप्रेस नजर आई है। अरहान बहल ने एक बार फिर से अपने परफॉर्मेंस से खुशी कर दिया है, तो वहीं सज्जन सिंह की डायलॉग डिलीवरी और बॉडी लैंग्वेज से लोग एक बार फिर से उनके फैन बन गए हैं।